हाय दोस्तों, मैं दुर्गेश जायसवाल, मेरे YouTube channel e learning with Durgesh में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अब प्राथमिक भर्ती लिखित परीक्षा के में आपको पता है कि 30 नंबर में करंट अफेयर और विविध के प्रश्न आएंगे, तो उसी की सीरीज में आज हम लोग करंट अफेयर या समसामयिकी में पढ़ेंगे प्रमुख संघ अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन पूर्ण परिचय। दोस्तों, ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ से, यहाँ से एक प्रश्न आपके फिक्स हैं जो कि आपके लिखित परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। पिछली बार भी यहाँ से प्रश्न पूछे गए थे, इसलिए इसे हम लोग, अ, एक सिंपल क्विक रिवीजन करेंगे जहाँ से प्रश्न आने की सबसे ज़्यादा संभावनाएं होंगी। दोस्तों, हाँ, एक क्वेश्चन है, ये है प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का पूर्ण परिचय। तो दोस्तों आइए इस सीरीज में हम लोग पढ़ते हैं समसामयिकी में चौथा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2018। दोस्तों ये आपका महत्वपूर्ण है। चौथा विश्व बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2018, यह, यह आयोजन इसका जो हुआ था 30-31 अक्टूबर को हुआ था, जो कि नेपाल की राजधानी काठमांडू में हुआ था। दोस्तों ये आप लोग ध्यान से देखिएगा, अगर आपको वीडियो साफ नहीं दिख रही हो तो आप अपने मोबाइल के यूट्यूब के स्क्रीन पे इस कॉर्नर पे जाइएगा, यहाँ कोने में यहाँ पे तीन बिंदुओं के क्लिक करिएगा, उसमें क्वालिटी आएगी, क्वालिटी आप बढ़ा लीजिएगा, आपकी वीडियो साफ दिखने लगेगी। तो दोस्तों, तो बिम्स्टेक का जो स्थापना हुआ था यह उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ था, 1997 में हुआ था। इसमें कुल सदस्य देश जो हैं वह है 7। और प्रथम सम्मेलन जो इसका हुआ था वह हुआ था आपके बैंकॉक में। दोस्तों यह 2004 में हुआ था। तीसरा सम्मेलन जो हुआ था यह इवानेती नेपीतान म्यांमार 2014 में हुआ था। और पांचवा सम्मेलन जो हुआ वह कोलंबो श्रीलंका में प्रस्तावित है। दोस्तों यहाँ से दो प्रश्न आ सकते हैं। पहला, इसका आयोजन माने चौथा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2018 का आयोजन कहाँ हुआ था, तो यह काठमांडू नेपाल में हुआ था। और दोस्तों अब ये प्रश्न आ सकता है कि अगला जो शिखर सम्मेलन है वह आपका कहाँ होगा। दोस्तों तो यहां से प्रश्न आएगा तो वो होगा पांचवा जो शिखर सम्मेलन, अगला शिखर सम्मेलन है वह कोलंबो श्रीलंका में प्रस्तावित है। दोस्तों आगे देखते हैं, अब पढ़ते हैं दसवां ब्रिक्स सम्मेलन। दोस्तों इन सभी के बारे में एक अलग सी वीडियो लेंगे कि ब्रिक्स क्या है, बिम्स्टेक क्या है, तो उसके लिए अलग से वीडियो लेकर हम लोग पढ़ेंगे इसके बारे में कौन सा देश है। लेकिन अभी जो आपके परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है वह यह है कि शिखर सम्मेलन कहाँ कहाँ हुए थे। दोस्तों जो दसवां ब्रिक्स सम्मेलन 2018 का हुआ था, इसका आयोजन 25 से 28 जुलाई, इसका आयोजन 25 से 28 जुलाई 2018 को हुआ था, जो जोहान्सबर्ग, ये दक्षिण अफ्रीका में देख लीजिएगा दोस्तों, ये जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका यहाँ पे हुआ था। और, अ, दसवां जो सम्मेलन था इसका विषय था अफ्रीका में ब्रिक्स चौथी औद्योगिक क्रांति के समावेशन, विकास एवं साझा समृद्धि में सहयोग। दोस्तों ये आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं कि अफ्रीका में ब्रिक्स में जो, आ, उसका विषय था वह यह था चौथी औद्योगिक क्रांति में समावेशी विकास एवं साझा समृद्धि के लिए सहयोग। दोस्तों जिसकी स्थापना हुई थी इसकी स्थापना आपका 2008 में हुआ था, मई 2008 में। आगे देखते हैं दोस्तों, इसमें कुल सदस्य देश है उनकी संख्या चार है सदस्य देश। और इसका जो प्रथम शिखर सम्मेलन हुआ था वो वो हुआ था एकाटेरिनबर्ग रूस 2009 में हुआ था दोस्तों। और इसका जो ग्यारहवां सम्मेलन होने की जो संभावना है वह ब्राजील में 2019 में होगी, जबकि इसके पहले जो नौवां शिखर सम्मेलन हुआ, देखिए दोस्तों ये नौवां शिखर सम्मेलन है, यह हुआ था सियामेन चीन 2017 में, और जो अगला होने वाला है वो ब्राजील में होगा। दोस्तों यह ब्रिक्स सम्मेलन हो गया। जो अगला शिखर सम्मेलन है वह है अठारहवां शंघाई सहयोग संगठन सम्मेलन 2018। इसका आयोजन दोस्तों 9-10 जून को किंग दाओ चीन में हुआ था। यह दोस्तों यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, किंग दाओ चीन में हुआ था, इसकी स्थापना 2011 में हुई थी। इसमें भी जो कुल देश सदस्य देश संख्या है वो सात है। और प्रथम सम्मेलन जो हुआ था शंघाई चीन में ही हुआ था। और इसमें जो अगला सम्मेलन, जो पिछला सम्मेलन सत्रहवां हुआ था वह अस्ताना कजाकिस्तान 2017 में हुआ था। चलिए दोस्तों अगला पढ़ते हैं चौवालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2018। इसका आयोजन 8-9 जून को हुआ था और इसकी हुई थी क्यूबेक सिटी कनाडा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, क्यूबेक सिटी कनाडा में हुई थी। इसकी स्थापना 1975 में हुआ था। अगला कुल सदस्य देश संख्या सात, सात है। और जो तिरालीसवां सम्मेलन, मतलब इसके जो पहले का सम्मेलन हुआ था तिरालीसवां, वह हुआ था इटली में 2017 में। और जो अगला प्रस्तावित है वह पैंतालीसवां, वह है फ्रांस में प्रस्तावित है। तो दोस्तों यह हो गया आपका चौवालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन। आगे देखते हैं दोस्तों, प्रथम अंतरराष्ट्रीय और गठबंधन शिखर सम्मेलन। दोस्तों यह महत्वपूर्ण है, इसका आयोजन आपकी दिल्ली में हुआ था, यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और इसका जो स्थापना हुआ था वह 2015 में भारत फ्रांस के सहयोग से हुआ था। दोस्तों इसका मुख्यालय इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह गुरुग्राम में स्थित है और यह गुरुग्राम आपको पता होगा अभी हाल ही में इसका नाम परिवर्तित किया गया, यह हरियाणा में स्थित है। दोस्तों अगला जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वह आपके लिए महत्वपूर्ण है, वह है आपका, अभी हम बताते हैं आपको उसके बारे में। अगला देखते हैं दोस्तों, पच्चीसवां चोगम राष्ट्रमंडल सम्मेलन 2018, यह इसका आयोजन 19 अप्रैल लंदन के यूनाइटेड किंगडम यूके में हुआ था। दोस्तों अगला इसका पच्चीसवां सम्मेलन का जो विषय था साझो भविष्य की ओर, ये इंपॉर्टेंट इसका जो थीम पूछता है, जो इसका पूछता है वह है आपका साझो भविष्य की ओर। इसकी स्थापना 1926 में हुई थी, इसका मुख्यालय लंदन में है। पहला सम्मेलन सिंगापुर उन्नीस सौ इकहत्तर में इसका हुआ था और छब्बीसवां सम्मेलन जिसके पहले हुआ था वो रवांडा में हुआ था। और जो सत्ताईसवां प्रस्तावित है दोस्तों, अच्छा छब्बीसवां और सत्ताईसवां जो सम्मेलन प्रस्तावित है वह है रवांडा 2020 में, और सत्ताईसवां जो सम्मेलन होगा वह समोआ में होगा। दोस्तों ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। अगला तेरहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, दोस्तों ये देखिए महत्वपूर्ण है। जी ट्वेंटी शिखर, यहाँ से प्रश्न आते हैं। दोस्तों इसका जो आयोजन हुआ था वह ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना में हुआ था। दोस्तों ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। और इसका जो पिछला सम्मेलन हुआ बारहवां, वो हैमबर्ग इटली में 2017 में हुआ था। दोस्तों आगे देखते हैं, जो इसका अगला सम्मेलन चौदहवां है प्रस्तावित है वो आपके जापान में है 2019 में।
अगला देखिए दोस्तों, विश्व आर्थिक मंच का अड़तालीसवां वार्षिक सम्मेलन। दोस्तों यह आपका आयोजन फरवरी 2018 में दावोस स्विट्जरलैंड में हुआ था। यह महत्वपूर्ण है और इसका जो अगला जो ये अड़तालीसवां सम्मेलन का विषय है खंडित विश्व में साझे भविष्य का निर्माण। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, खंडित विश्व में साझे भविष्य का निर्माण। और दोस्तों यहाँ से आपके प्रश्न आ सकते हैं। अगला जो है आसियान शिखर सम्मेलन। दोस्तों ये आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है आसियान 2017, यहाँ से प्रश्न आते हैं। इसका जो आयोजन हुआ था 13-14 नवंबर को हुआ था, मनीला फिलीपींस में हुआ था। इसका जो विषय था वह था partnering the range engaging the world. ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, इसे लिख लीजिएगा। और इसकी अगर पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा, वहां पे सर्च करिएगा दुर्गेश सर, अथवा मेरे Facebook page e learning with Durgesh में जाके इसकी पीडीएफ फाइल आप प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों अब इसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुई थी। इसकी केंद्रीय सचिवालय जकार्ता इंडोनेशिया में है और कुल सदस्य देश संख्या इसमें 10 है। दोस्तों और प्रथम शिखर सम्मेलन नापेन कंबोडिया 2002 में हुआ था और जो बत्तीसवां प्रस्तावित सम्मेलन है वो सिंगापुर 2018 में ही होगा और तैंतीसवां जो है सिंगापुर 2018, ये दोनों अभी प्रस्तावित हैं। देखिए दोस्तों ये कब तक होता है आपका सम्मेलन। चलिए दोस्तों और आगे बढ़ते हैं। तेईसवां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2017। दोस्तों यहाँ से प्रश्न कई बार परीक्षा में पूछे गए हैं, हर साल यहाँ से प्रश्न बनाए जाते हैं। इसका आयोजन नवंबर 2017 6-7 में हुआ था। बान शहर जनवरी में जर्मनी में है ये ये महत्वपूर्ण शहर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में किसी वीडियो में आपको चर्चा करके बताएंगे। और दोस्तों इसका जो चौबीसवां सम्मेलन अगला जो होने वाला है 2018 में ओकोटा विस पोलैंड 2018 में प्रस्तावित है। आइए दोस्तों अगला नाटो शिखर सम्मेलन। दोस्तों यह का, काफी इसको लेके सारी गमी थी और इसलिए यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना ज्यादा है। दोस्तों यह आपका इसकी स्थापना जो आयोजन हुआ था ब्रुसेल्स बेल्जियम में हुआ था और इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। कुल सदस्य देश इसमें उनतीस है। उनतीसवां जो सदस्य था वो था मोंटेनेग्रा। यह इंपॉर्टेंट है कि उनतीसवां सदस्य देश कौन सा था। और इसका जो अगला सम्मेलन उनतीसवां है वह इस्तांबुल तुर्की 2018 में प्रस्तावित है। इस प्रकार दोस्तों मैंने आपको प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का परिचय बता दिया एक शॉर्ट में, जो आपके परीक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण है। यह प्राथमिक भर्ती लिखित परीक्षा के साथ साथ आगामी सभी भर्ती परीक्षाओं के लिए काफी महत्वपूर्ण है। इसका नोट्स बना लीजिएगा और आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Facebook page e learning with Durgesh और टेलीग्राम पे दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh से वहां प्राप्त कर सकते हैं। और इसी क्रम में आपको प्रतिदिन हम करंट अफेयर की एक एक वीडियो अपडेट देंगे, जो कि हमारा टारगेट है कि हम आपको 31 तारीख तक, आखिर 31 दिसंबर तक कंप्लीट करंट अफेयर प्राथमिक भर्ती लिखित परीक्षा के लिए उपलब्ध करा देंगे। आप लोग साथ दीजिए, हम आपको परिणाम देंगे। दोस्तों, आप ऑनलाइन क्लासेज और ऑफलाइन क्लासेज मेरी 21 तारीख से शुरू हो जाएंगी, 21 नवंबर से। आप चाहे तो जुड़ सकते हैं और मेरे नोट्स भी आप सभी के लिए उपलब्ध है। और यदि किसी प्रकार कोई समस्या या सुझाव चाहिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा और शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी व्यक्तियों तक ये पहुंच जाए। क्योंकि आप अगर मेरी मदद करना चाहते हैं तो शेयर जरूर करिएगा ताकि कोई भी साथी छूटने ना पाए। आ, क्योंकि हमारा लक्ष्य है 2019 तक सभी जितने भी, आ, प्रतियोगी हैं जो ईमानदारी से पढ़ रहे हैं वो पूरी तरह से सफल हो। और आप सभी को पुनः जय हिंद, जय भारत।